नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी Renu's Rasoi Magic किचन में। आज मैं आपके लिए भरवा हरी मिर्च के चटपटे व कुरकुरे पकौड़ों की रेसिपी लेकर के आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, जिसके लिए मैंने चार पांच आलूओं को लिया, उनको उबाल करके ना मैश कर लिया। फिर इन उबले आलू में एक चम्मच नमक डाल दीजिए, आप अपने टेस्ट के अनुसार नमक डालिएगा। फिर आप एक छोटी चम्मच पिसी खटाई का डाल दीजिए, और पिसी खटाई अगर आपके पास ना हो ना तो आप नींबू भी निचोड़ सकते हैं, आधा नींबू निचोड़ दीजिए उसमें। फिर उसके बाद मैंने बारीक हरा धनिया जो धो करके मैंने काट लिया और हरी मिर्च बारीक छोटी सी काट करके डाल दी है। लेकिन आप हरी मिर्च जब भी डालिएगा जब आपकी मिर्च देख लीजिएगा कड़वी ना हो। कई बार ये मिर्च ना बहुत तीखी होती है तो हरी मिर्च की ज़रूरत होती नहीं है, फिर आप मत डालिएगा इनमें। फिर उसके अच्छे से मैश कर लीजिए। फिर इनको मैश करने के बाद थोड़ा सा काला नमक आधा चम्मच लगभग करीब और ज़रा सा भुना भुना पिसा जीरा डाल दीजिए। फिर ना आप इन इन आलूओं में सारे मसालों को अच्छे से मिला करके मिक्स करके अलग साइड में रख दीजिए। फिर हमने जो भरवा हरी मिर्च ली है उसको धो करके साफ़ कर लीजिए अच्छे से। फिर उनमें बीच से ऐसे चाकू की हेल्प से चीरा लगा दीजिए पूरा। और देखिए मेरी इन हरी मिर्च में ना तो सीड्स नहीं है, नहीं तो फिर इनको कई बार निकालना पड़ता है क्योंकि ये बहुत तीखी होती हैं। मेरी इनमें तो है नहीं सीड्स, तो इसलिए मैं नहीं निकालूंगी इनको। और सारी मिर्च को ऐसे ही चीरा लगा के आप रख दीजिए। फिर एक बाउल लीजिए, उसमें एक कटोरी बेसन ले लीजिए। फिर ना आप दो चम्मच इसमें चावल का आटा डाल दीजिए। चावल का आटा डालने से ना ये पकौड़ी हमारी थोड़ी क्रिस्पी बनेंगी। और फिर पानी, थोड़ा सा पानी डाल करके इनका आप एक घोल तैयार कर लीजिए। घोल ना आप बहुत गाढ़ा और बहुत पतला दोनों ही मत रखिएगा, बीच का रखिएगा, क्योंकि बहुत गाढ़ा घोल भी इसमें ना बहुत मोटी लेयर बेसन की अच्छी नहीं लगती है और ना बहुत पतला, तो ठीक ठीक ही घोल रखिएगा। उसके बाद ना आप इसमें थोड़ा सा नमक, करीब आधा चम्मच नमक डाल दीजिए और चुटकी भर हींग डाल दीजिए और आधी चम्मच लाल मिर्च। मेरी चम्मच ना बहुत छोटी है तो उसके हिसाब से डाला, आप अपने टेस्ट के अनुसार डालिएगा नमक और मिर्च। फिर इसको भी अच्छे से इसमें मिक्स कर दीजिए। अब इस बेसन के घोल को ना हम साइड में अलग रख देंगे और जो हमने मटेरियल तैयार तैयार किया था आलूओं वाला, उस मटेरियल को जो हमने मिर्च काट के रखी थी उसमें फिल कर देंगे। मिर्च में मटेरियल भरते समय हमें यह ध्यान रखना है कि मटेरियल ना हम कम भरे ना ही ज़्यादा, क्योंकि अगर हमने मटेरियल कम भर दिया तो ये टेस्ट में उतना मज़ा नहीं आएगा, और अगर ज़्यादा हो गई तो जब हम तलेंगे ना इनको तो ये फट जाएगा, आलू आलू हमारा फट जाएगा और तेल हमारा ख़राब हो जाएगा। इसलिए हम मिर्च में ना मटेरियल ठीक ठीक ही भरेंगे। और लीजिए अब सारी मिर्चों को फिल करके हमने तैयार करके रख लिया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें तेल डालेंगे और तेल को गर्म हो जाने पर जो मिर्च का मिर्च हमने तैयार की है उसको बेसन के घोल में अच्छे से लपेट लेंगे और अच्छे से चारों तरफ से लग जाने के बाद इसको हम तेल में डाल देंगे। लेकिन आंच आप ना धीमी ही रखिएगा, आंच बहुत तेज़ मत रखिएगा वरना ये मिर्चियाँ जल जाएंगी।
अब इन मिर्चों को ना गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लें। इन मिर्चों को बनाते समय हमें सिर्फ एक बात का ध्यान रखना है ना कि जो हम हरी मिर्च लाए हैं वो एक बार काट करके देख लीजिए। अगर ये बहुत ज़्यादा तीखी हो, इनकी स्मेल बहुत तीखी आ रही हो, तो जो हमने मटेरियल आलू वाले मटेरियल में ना मिर्च डाली थी वो आप मत डालिएगा, वरना ये मिर्च के पकौड़ियाँ ना बहुत ज़्यादा तीखी हो जाएगी। सर्दियाँ आ गई हैं और बाज़ार में अब ये मिर्ची मिलने लग गई हैं। आप लाइए इन मिर्चों को और पकौड़े बनाकर खाइए और मुझे बताइए कमेंट करके कि आपको ये मिर्च के पकौड़े कैसे लगे। अगर आपको ये अच्छे लगे हों तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मेरी ये मिर्च के पकौड़ी बन करके तैयार हो गई है। इनको आप हरी धनिया की चटनी के साथ सर्व कीजिए। हरी धनिया की चटनी के साथ ना ये मिर्च के पकौड़े बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप सभी इसको बनाकर ज़रूर खाएं और मुझे बताएं आपको ये कैसी लगी। आप सभी का मेरे इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.